तिरुपती बालाजी मंदर के रहस है दोस्तों आप सभी ने तिरुपती बालाजी मंदर के बारे में तो सुना ही होगा जो कि जर्व भारत ही नहीं बलकि विश्व भर में रहने वाले हिंदूओं की आस्था का प्रमुक केंद्र है ये मंदर अंधरप्रदेश के चित्तूर जिले में तिरुपती के पास तिरुमला पहाड़ी परस्थित है जिसमें भगवान विश्नुव के स्वरूप वेंकिटेश्मिट जी की पूजा की जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये मंदर जितना ज्यादा प्राचीन है ठीक उतना ही ज्यादा रहस्थ समय भी है और इसके अंदर छिपरहस से जानकर आप भी चौक जाएंगे तो चलिए जानते हैं तेरोपती बालाजी मंदर से जड़े कुछ रहस्यों के बारे में दोस्तो तेरोपती बालाजी मंदर लोगों की आस्था का प्रमुख केंद्र तो है ही लेकिन साथ ही इस मंदर में होने वाली रहस्यों की घटना भी कि भगवान की प्रतिमा के खरीब चाकर काम लगा कर सुना जाता है तब उसमें से समुधर की लहरों की तरहा आवाज आती है हलागी कई लोग कहते हैं कि ये आवाज लहरों की नहीं बलकि किसी और अंजान चीज़ की है जिसके बारे में कोई भी कुछ नहीं जानता दोस्तों तिरोपती बालजी मंदर से जुड़ा ये रहस्य अपने आप में ही निरला है क्योंकि इसे आप अपनी आँखों से देखने के बाद भी इसका कारण पता नहीं कर पाएंगे दरसल जब भी कोई व्यक्ति इस मंदर में प्रवेश करने जा रहा होता है तब इसके प्रवेश द्वार से भगवान बालजी गर्भ ग्रह के मद्ध भाग में खड़े दिखाई देते हैं वैसे जब तक आप मंदर के अंदर दाखिल नहीं होते ऐसा सिर्फ तब तक ही है क्योंकि एक बार मंदर के अंदर प्रवेश करने के बाद आपका ये समीकरण पूरी तरह से बदल जाता है क्योंकि जैसे ही आप मंदर के गर्भ ग्रह में प्रवेश करेंगे तब आपको अपनी आखों पर यकीन नहीं होगा क्योंकि असलियत में भगवान बालाजी की प्रतिमा मद्द भाग में नहीं बलकि दाहिनी और कोने में मौझूद है जो इस मंदर को रहस्व में बनाने के लिए काफी है अगर आप उन लोगों में से हैं जनहें लगता है कि तुरुपती बालाजी मंदर के अंदर सिर्फ भगवान की प्रतिमा मात्र ही रहस्व मई है तो निश्यत ही आप गलत है क्योंकि बालाजी मंदर में मौझूद बहुत सी चीज़े रहस्व मई है और ऐसी ही एक रहस्व में वस्तू है इस मंदर के गर्ब ग्रह में रखा चिराख जिसके बारे में ऐसी माननेता है कि वो हजारों सालों से जल रहा है कई वर्षों से इस मंदर की देखरेक करने वालों के नुसार ये चिराख कभी भी नहीं बुच्छता और इसे कब जलाया गया था ये भी कोई नहीं जानता जिस कारण लोग इस रहस समय मानते हैं इस चरांक के अलावा इस मंदर में विराजमान भगवान बाला जी की प्रतिमा के श्रिंगार में इस्तमाल होने वाले कपूर भी बेहद रहस समय है दर असल ऐसी माननता है कि जब इस कपूर को दीवार के उपर लगाया जाता है तब बहुत ही मजबूत ना होने के वज़ा से ये टूट जाता है पराश्चर्र की बात तो ये है कि जब इसी कपूर से बाला जी का श्रिंगार होता है तब उनके साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता क्योंकि बालाजी की प्रतिमा पर लगते वक्त ये कपूर बिलकुल भी नहीं तूटता और इसके तूटे बिना ही बालाजी का श्रंगार हो जाता है दोस्तों कि आपको पता है इस मंदर में मौझूद भगवान बालाजी की विशिश पत्थर से बनी जीवन्त पसीना भी आता है जिसे लोग अपनी आँखों से भी देख सकते हैं क्योंकि उनके प्रतिमा से पसीने की बूंदे तक टबकती हैं जो लोगों को हिरत में डाल देती है शायद ही आपको जानकारी हो कि इस मंदर में मौझूद महिंत जितनी बार भी बालाजी की पीट को साफ करते हैं तब ऐसा करते वक्त हर बार उनके पीट पर पसीना होता है जिस कारण मौझूदा समय में मंदर के अंदर का तापमान हमेशा कम रखा जाता है जिससे कि बाला जी की प्रतिमा को ज्यादा पसीना ना आए हालनकि ये बाला जी की प्रतिमा पर होने वाला एक मातर चमतकार नहीं है क्योंकि जब बात इस प्रतिमा के बालों की आती है तो वो लोगों के बीच चर्चा का विशे बने रहते हैं क्योंकि ऐसा मना जाता है कि ये बाल असली हैं जो असलियत में इतने ज्यादा सॉफ्ट हैं कि वो कभी भी उलचते नहीं हैं और हर वक्त सॉफ्ट ही बने रहते हैं हलांकि आज तक कोई नहीं जानता कि ये बाल कैसे असली है जो इन्हें और भी ज्यादा रहे समय बनाता है इतना तो आपको मालूम ही होगा कि इस मंदर में मौझूद प्रतिमा में भगवान वेंकटेश जीवन तरूप में समाहिद है लेकिन अगर आपको लगता है कि वो प्रतिमा में अकेले ही समाहिद है तो ऐसा नहीं है क्योंकि भगवान बालाजी के साथ माता लक्ष्मी भी इस प्रतिमा में समाहिद है जिस कारण उनकी प्रतिमा को स्त्री और पुरुष दोनों के वस्तर पहनाने की परंपरा है आपको जानकर हैरानी होगी कि जहां एक तरफ बालज की प्रतिमा को प्रतिदन नीचे धोती पहनाई जाती है तो वहीं दूसरी तरफ उन्हें उपर साड़ी से सजाया जाता है जो उनकी प्रतिमा को बहुत सुन्दर स्वरूप देता है भारत में बहुत सा लोगों को लगता है कि भगवान तिरुपदी बालजी का मंदर सरफ वेंगटेश्वर भगवान की प्रतिमा की वज़ा से रहस्माई है लेकिन आज़ा बलकूल भी नहीं है क्योंकि इस मंदर में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो इसे लोगों के बीच रह लग गई थी जिसके कारण आज भी उनकी ठुड़ी पर चंदन का लेप लगाया जाता है जिससे उन्हें दर्द ना हो इतना ही नहीं ठुड़ी की चोड़ के अलावा भी बाले जी के सर पर अनंताथ वार जी के प्रहार के भी निशान है दोस्तों इससे पहले कि हम सभी जी का श्रिंगार होना हुता है जिस वज़ा से भगवान की प्रतिमा से चंदन का लेप हटा कर उन्हें नहलाया जाता है और बाल में दोबारा उस पर चंदन का लेप चड़ाया जाता है पर इस सब के बीच सबसे हैरान कर देने वाली चीज होती है भगवान की प्रतिमा प भगवान वेंक टेश्वर अगर आप नहीं जानते तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आप इस मंदर में एक गाउं के अलावा किसी भी जगह की कोई भी चीज भगवान को अरपित नहीं कर सकते हैं पर अगर आपको लगता है कि यहां अरपित की गई चीजे हमेशा यहीं रहती हैं और आप इसे अपने साथ ले जा सकते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस मंदर में लोग जो भी चीज भगवान बालाजी को अरपित करते हैं वो चीज दिरुपती से करीब 20 किलोमीटर की तूरी पर स्थित वेर पेडू से बाहर आती है जो कि लोगों क कि बीचक सर्चर्चा का विशे बनी रहती हैं क्योंकि कोई नहीं जानता कि आखिर ऐसा क्यों और कैसे होता है जिस कारण लोग इसे मंदर को रहस्समय मानते हैं दोस्तों भगवान तिरुपती बाला जी के मंदर से करीड 23 किलोमीटर दूर एक ऐसा गाउ मौजूद है जहां कोई बहरी व्यक्ती प्रवेश नहीं कर सकता और ऐसा इसलिए क्योंकि इस गाउं को भगवान बाला जी से जुड़ा हुआ मना जाता है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस गाउं से ही भगवान बाला जी के लिए फूल, दूद, दही, घी, मक्खनादी प्रसाद का समान जाता है वरना इस गाउं के अलावा किसी और जगह से आया प्रसाद भगवान को नहीं लगाया जा सकता पर ऐसा क्यूं है? इस बारे में कोई भी कुछ नहीं जानता तो दोस्तों ये थी हमारी एक और इंट्रस्टिंग वीडियो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हाँ जाते जाते इसे अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करते ना धन्यवाद